नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका ऑनलाइन भूगोल की कक्षाओं में। मैं गोविंद आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज इंडियन मानसून को इफ़ेक्ट करने वाले जितने भी जो सिस्टम थे, हमने एलिनो को देखा लास्ट वीडियो में, प्रयास भी किया, इसकी अदरवाइज़ इंसो इफ़ेक्ट है, सोमाली धारा है, लेकिन जो महत्वपूर्ण बिंदु थे वो हमने कवर अप कर लिए हैं। आज का जो हमारा इंडियन मानसून की क्लास रहेगी उसमें हम वर्षा वितरण का प्रारूप, मानसून की तिथियाँ और किस प्रकार भारत में प्रवेश करता है उससे संबंधित चीज़ों पर आज हम गौर करेंगे। तो आज की क्लास शुरू करते हैं। अगर बात करें हम भारत में वर्षा ऋतु के आगमन की, तो सर्वप्रथम भारत का जो मानसून है, अगर भारत के मुख्य भूमि की बात करें, यहाँ हमारे अंडमान निकोबार आइलैंड से इस साइड, यहाँ हमारे लक्षद्वीप। तो सबसे पहले अगर मुख्य भूमि की अगर हम बात करें तो ये क्योंकि पश्चिमी तट हवाओं का जो रुख होता है वो दक्षिणी पश्चिमी होता है। हवाओं के संबंध में बात जब भी आती है तो हम एक बेसिक बात यहाँ समझ लेते हैं कि हवाओं की दिशा, जैसे ये उत्तरी, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, तो हवाओं की दिशा हमेशा जिस दिशा से हवाएँ चल रही हैं, जैसे हवाएँ आप मुख करके खड़े हो पूरब दिशा की ओर, आपका मुख इस साइड में है, यहाँ जिस ये आपका मुख पूरब दिशा की ओर है, और यदि हवा आपको अपने मुंह पर फील हो रही है तो आपके हवा की जो दिशा होगी वो पूर्वी होगी। हवा हमेशा उस दिशा से इंगित की जाती है जिस दिशा से हवा आ रही है। तो इस बात से आप कभी कंफ्यूज नहीं हो कि हवा जिधर जा रही है वो दिशा हमको लेनी है। कई बार बच्चों को कहीं ना कहीं कंफ्यूजन इस चीज़ का रहता है, तो वो हम थोड़ा सा डाउट क्लियर कर देते हैं। तो दक्षिणी पश्चिमी सॉरी साउथ वेस्ट दक्षिणी पश्चिमी हवाएं जब भी आती हैं, मानसूनी हवाएं जिनको हम कहते हैं, ये मूलतः भारत के पश्चिमी तट से टकराती हैं और सबसे पहले केरल को ये मानसून हिट करता है एक जून को।
ये प्रश्न नेट में भी एक बार पूछा गया है कि भारत में सर्वप्रथम मानसून आता कहाँ है। लेकिन अब यहाँ हम बात कर रहे हैं, ये तो है हमारी भारत की मेनलैंड जो आपको दिखाई दे रही है, मुख्य भूमि। लेकिन हम पूरे भारत की बात करें तो सबसे पहले ये वाला जो रीजन है यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे भारत का पहला जो मानसून का जो प्रभाव दिखाई देता है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे लगभग 25 मई के आसपास यहाँ पर ये आकर के टकराता है। जबकि अगर मेनलैंड की बात करें तो एक जून को भारत का आगमन, भारत में मानसून का आगमन हो जाता है। पाँच से दस जो मानसून का प्रभाव आगे जब हवाएँ तेज़ी से बढ़ती जाती हैं तो यहाँ मुंबई है, पाँच जून तक, पाँच से दस जून के बीच में इधर से मुंबई पहुँच जाती है। और जो बंगाल की खाड़ी की शाखा है वो इधर की तरफ से हवाएँ मूव करती हैं, क्योंकि लो प्रेशर को भरने के लिए हवाएँ चल रही हैं। तो कोलकाता तक और मुंबई तक पाँच से दस जून तक ये मानसून पहुँच जाता है। पंद्रह जून तक अहमदाबाद नागपुर को अपनी पकड़ में कर लेता है। जयपुर, दिल्ली जैसे शहरों तक ये पंद्रह से बीस जून के मध्य तक पहुँच जाता है। ग्रीष्मकालीन मानसून के आगमन को मानसून विस्फोट भी हम कह देते हैं। ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि आगमन के साथ एकाएक भारी वर्षा होती है। इसका कारण भी हमने समझा था। हम देख रहे थे कि मध्य जून तक हमारे यहाँ हम देख रहे थे कि पश्चिमी जेट प्रवाह सक्रिय रहता है और वो कहाँ तक रहता है, अगर हम इस नक्शे को आगे बढ़ाएँ थोड़ा सा, ये राजस्थान वाला रीजन है, तो यहाँ तक पश्चिमी जेट प्रवाह यानी कि जहाँ हमारा लो प्रेशर है उसके ठीक ऊपर ये जेट प्रवाह बना रहता है। और ये जेट प्रवाह क्या करता है कि नीचे से जो हवा ऊपर उठ रही थी उसको उतनी तेज़ी से ऊपर उठने नहीं देता, लेकिन जैसे ही ये जेट प्रवाह हिमालय के उस साइड मूव होता है तो ये हवाएँ ऑटोमेटिक बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर उठ जाती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, जिसके परिणाम स्वरूप हमारे सामने रिजल्ट ये आता है कि ये जो हवाएँ बहुत तेज़ी से ऊपर नहीं उठ पा रही थी, हवाएँ बहुत तेज़ी से ऊपर उठती हैं और हवाएँ पूरी रीजन पर झपटती हैं और हवाएँ झपटने के कारण बहुत तेज़ बारिश यहाँ पर शुरू हो जाती है। तो हम कहते हैं कि इसे मानसून विस्फोट, बर्स्ट ऑफ मानसून इसीलिए कहते हैं क्योंकि एकाएक भारी बारिश इससे होती है। अच्छा, अब यहाँ पर एक बात और हम समझने का प्रयास करेंगे, वो ये है कि हम एक मैप और ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको और थोड़ा सा ठीक से अंडरस्टैंड करेंगे।
भारत में जो मानसून प्रवेश करता है, हमारे भारत की स्थिति आप देखेंगे तो ये हमारे भारत की जो स्थिति है ये प्रायद्वीपीय प्रकार की है और इसके कारण भारत में जो मानसून प्रवेश करता है वो दोनों ओर से करता है, यानी कि दो शाखाओं के रूप में करता है। पहली जो हमारी शाखा है वो है अरब सागर की शाखा और दूसरी हमारी जो शाखा है वो है बंगाल की खाड़ी की शाखा। तो दो शाखाओं के रूप में ये प्रवेश करता है, एक इधर से और एक इधर से। अगर हम बात करें अरब सागर शाखा की, तो अरब सागर की जो शाखा है वो ये पूरे की पूरे पश्चिमी तट पर, पश्चिमी घाट पर्वत, महाराष्ट्र, गुजरात, ये वाला रीजन हमारा महाराष्ट्र, ये गुजरात पूरा की पूरा रीजन जो है, और मध्य प्रदेश के जो कुछ हिस्से हैं इधर वाले, मध्य प्रदेश के जो पश्चिमी हिस्से हैं, इनमें भी ये बारिश करती है। अरब सागर की शाखा की हम पुनः चर्चा कर लेते हैं यहाँ पे एक बार। अरब सागर की जो शाखा है उसका इम्पोर्टेंस क्या है, आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने जब देखा था भारत की, जब हम भौतिक प्रदेश देख रहे थे, तो यहाँ ये जो आप भूरी सी लाइन देख रहे हैं, यहाँ पर पश्चिमी घाट पर्वत हैं। और पर्वत क्या करते हैं, जैसे पर्वत आपको मैं डायग्राम के थ्रू इसको बताऊँ तो ये कोई माउंटेन्स है। माउंटेन के पास जब हवा आती है तो माउंटेन्स क्या करते हैं, हवा को अपने सहारे तेज़ी से ऊपर उठा देते हैं। और हवा जब तेज़ी से ऊपर उठती है तो हवा का जो प्रेशर है, एडियाबेटिक प्रेशर के थ्रू जो उसके ताप में तेज़ी से कमी आती है। जैसे हवा ऊपर उठेगी उसके ताप में कमी आएगी, टेम्परेचर इसका क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। टेम्परेचर डाउन हो जाएगा तो कंडेंसेशन की प्रोसेस, एक पॉइंट ऐसा आ जाएगा कि जहाँ पर इसके अंदर जो घनीभूत, जो इसके अंदर वाष्प की मात्रा है वो घनीभूत हो जाएगी। और चूँकि पर्वत क्या करते हैं, सहारा प्रदान करते हैं पवन को उठने के लिए, एक सिचुएशन देते हैं, तो ऊपर जा कर के ये जल्दी से कंडेंस हो जाएगी और घनघोर बारिश करना शुरू कर देगी। क्यों? क्योंकि हवा को बहुत तेज़ी से उठा दिया है। तो हमारे यहाँ पश्चिमी घाट पर्वत के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। यहाँ पे पश्चिमी घाट बिल्कुल खड़े खड़े ढाल वाले पर्वत है, तो जैसे ही अरब सागर की शाखा यहाँ प्रवेश करती है, सीधे टकराती है किससे, पश्चिमी घाट से। पश्चिमी घाट से टकरा करके हवा क्या उठेगी, हवा एकदम ऊपर की ओर उठेगी, तेज़ी से ऊपर की ओर उठेगी तो टेम्परेचर डाउन होगा, टेम्परेचर डाउन होगा तो जो कंडेंसेशन की प्रोसेस है, संघनन की प्रक्रिया है, वो हो जाएगी और बारिश होना शुरू हो जाएगी। तो पूरे पश्चिमी घाट के ढालों पर खूब बारिश होती है। पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढालों पर अरब सागर की शाखा से इस पूरे रीजन में खूब बारिश होती है।
लेकिन यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि दो तरह के प्रदेश हम पर्वतीय वर्षा में देखने को, हमें दो दो तरह के प्रदेश जो है पर्वतीय वर्षा में देखने को मिलते हैं। एक तो वो वाला रीजन जहाँ पर जैसे एक तो वो क्षेत्र जैसे हवा सीधी इधर से टकरा रही है हमारे पश्चिमी घाट पर, बिल्कुल इधर से, लेकिन एक अब यहाँ से हवा उठेगी, वर्षा कर देगी किस ढाल पर, ये हमारा पश्चिमी घाट पर्वत हम इसको मान लेते हैं, वेस्टर्न घाट माउंटेन। तो ये इसकी पश्चिमी ढाल है। पश्चिमी ढालों पर तो वर्षा खूब हो रही है, लेकिन दूसरा इसका पूर्वी जो ढाल है, पूर्वी ढाल पर क्या होगा, वर्षा की मात्रा कम हो जाएगी। कम क्यों हो जाएगी? और कहीं यत्र तत्र तो स्थान ऐसे भी दिखाई देंगे जहाँ आपको वर्षा, यहाँ जो आपको वाइट डॉटेड बिंदु दिख रहा है, ये वृष्टि छाया प्रदेश में आता है। क्यों? क्योंकि हवा यहाँ से ऊपर चढ़ जाएँगी, बारिश भी कर देंगी, लेकिन जो हवाएँ फिर बचेंगी वो यहाँ से उतरना शुरू करेंगी। और हवाएँ जिस रीजन में ऊपर से नीचे की ओर आती हैं तो हवाएँ ताप गेन करती हैं, हवाएँ वापस गर्म हो जाती हैं। और इसके कारण क्या होता है कि पूरे रीजन में संघनन की जो प्रोसेस है नहीं हो पाती, जिसके कारण किसी भी पर्वत का, चाहे वो पश्चिमी घाट हो या कोई और पर्वत श्रेणी हो, उसके पवन विमुखी ढाल जो होते हैं, पवन विमुखी ढाल से मतलब है कि जिस साइड से हवा चढ़ रही है वो तो होता है उसका पवनमुखी ढाल जिस पर वर्षा होती है। जैसे पश्चिमी घाट पर हम देखेंगे इधर से हवाएँ चढ़ रही है ऊपर, तो ये ढाल इसका, ये वाला जो रीजन होगा ये होगा इसका पवनमुखी ढाल। और पश्चिमी घाट का जो पूर्वी भाग होगा ये वाला, ये क्या है, इसका पवन विमुखी ढाल है। ये हमेशा वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। जब कभी हम पर्वतीय वर्षा की चर्चा करेंगे तो हम इसको और ठीक से समझने का प्रयास कर लेंगे। अरब सागर की शाखा, यहाँ हम देखेंगे कि हमारे अरावली माउंटेन्स की रेंजेस इस तरीके से विस्तृत हैं। हम बात करते हैं हमारे अपने राजस्थान की। इस तरीके से अरब सागर की शाखाएँ आती हैं। लेकिन अब आप यहाँ पर एक बात और देखिए कि हम बात कर रहे थे लो प्रेशर, तो हमारे यहाँ ही सबसे अधिक गर्मियाँ पड़ती हैं। तो सर्वाधिक जो लो प्रेशर की स्थिति वो हमारे राजस्थान और पाकिस्तान के कुछ क्षेत्र हैं, पेशावर वाले रीजन वहाँ रहता है। तो बारिश और हवाएँ तो हमारी ओर झपटनी चाहिए, फिर क्या कारण है कि पूरे भारत की सबसे कम बारिश हमारे यहाँ होती है?
पश्चिमी, अगर मैं बात करूँ पश्चिमी राजस्थान की, तो यहाँ तो और भी कम बारिश है। हमारे राजस्थान को पश्चिमी जो 25 डिग्री सेंटीमीटर वर्षा रेखा है, 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा, वो दो भागों में विभाजित कर देती है, या रेतीले क्षेत्र में और अधिकांश जो हमारे दूसरे क्षेत्र पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान को कहीं ना कहीं हमारी 25 सेंटीमीटर वर्षा रेखा डिवाइड करती है। तो क्यों 25 सेंटीमीटर से भी जो पश्चिमी रीजन आप दिखाई दे रहे हो ये, इसमें 25 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा प्राप्त होती है। अब इसका एक कारण हम समझ लेते हैं। यहाँ पर अरावली की स्थिति आप देख रहे हो, अरावली की स्थिति अरब सागर की शाखाओं से जो हवा आ रही है उसके बिल्कुल समानांतर है। हम देख रहे थे कि यहाँ पर क्या हो रहा था, पश्चिमी घाट थे, और पश्चिमी घाट पे हमने देखा कि हवाएँ पश्चिमी घाट से सीधी टकरा रही हैं। सीधी टकरा रही हैं तो क्या होगा, बारिश होगी। और यदि पश्चिमी घाट की स्थिति अरावली की जैसी होती, हवाएँ क्या कर रही हैं, आ रही हैं और बिल्कुल सीधी इसके समानांतर निकल के जा रही हैं। इसका का, इसका मतलब क्या है कि जो अरावली पर्वत श्रृंखला है वो इन हवाओं के मार्ग में अवरोध पैदा नहीं कर पाता, और अवरोध पैदा नहीं कर पाता, इसके फलस्वरूप क्या हो रहा है कि ये पूरा रीजन जो है बारिश के बिना रह जाता है हमारा। ये जो पूरा रीजन आप देख रहे हैं ये बारिश के बिना रह जाता है। अरब सागर की शाखाएँ आती हैं और सीधे इन हवाओं के समानांतर उत्तर भारत की ओर निकल जाती हैं। तो हमारे राजस्थान में बारिश नहीं होने का भी एक मुख्य कारण ये है कि अरावली पर्वतमाला की जो स्थिति है वो दक्षिणी पश्चिमी मानसून की पवनों के समानांतर है। भौतिक स्थिति जो है दक्षिणी पश्चिमी मानसून की पवनों के समानांतर है, जिसके कारण ये इन पवनों के मार्ग में अवरोध पैदा नहीं कर पाता, और अवरोध पैदा नहीं कर पाता तो इस पूरे क्षेत्र में बारिश की मात्रा कम रह जाती है। ये एक कारण है। हालांकि मूल कारण यही बताया जाता है, लेकिन इसके अतिरिक्त और भी कारण हैं जो हम कभी राजस्थान का जब अध्ययन करेंगे, राजस्थान में वर्षा की स्थिति पर चर्चा करेंगे मूलतः, तब उसको और हम वाइडली डिस्कस करेंगे। अभी बस केवल इतना जानना महत्वपूर्ण है कि राजस्थान में बारिश का मूल कारण क्या है कि जो यहाँ पर बारिश नहीं होती, तो हम देख चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, चलो हम यहाँ पर डिस्कस कर ही लेते हैं कि राजस्थान में वर्षा क्यों नहीं होती। मौका मिले या नहीं मिले तो हम राजस्थान को यहाँ पे डिस्क्राइब कर लेते हैं। सपोज़ कीजिए हमारे राजस्थान का मैप है, उतना ठीक नहीं है लेकिन समझने के लिए पर्याप्त है।
यहाँ पर इस तरीके से हमारे अरावली पर्वतमाला की स्थिति राजस्थान में है, देखने को हमको मिलती है। हम देख रहे हैं कि पश्चिमी घाट से आने वाली पवनें हैं, ये तो हम रीजन देख ही चुके हैं और सीधी निकल गई। ये तो हुआ एक रीज़न। दूसरा रीज़न क्या है कि यहाँ पर सिंध और पाकिस्तान वाला रीजन है। ये सिंध पाकिस्तान, ये भी पूरा रीज़न क्या है, मरुस्थलीय है। और इस क्षेत्र से क्या हो रहा है, गर्म हवाएँ आती हैं इस रीजन की ओर। गर्म हवाएँ, मरुस्थलीय क्षेत्र है तो गर्म हवाएँ आएँगी। गर्म हवाएँ आने से हो क्या रहा है, हमारे पश्चिमी राजस्थान की जो पूरी की पूरी हवाएँ यहाँ से जो जा रही हैं, उनकी सापेक्षिक आर्द्रता, वर्षा की मात्रा हमेशा सापेक्षिक आर्द्रता पर निर्भर करती हैं। सापेक्षिक आर्द्रता हमको दिखाती है कि जो वायु है उसमें पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी है। पानी की मात्रा जितनी अधिक होगी उतनी ही ज़्यादा वर्षा की संभावना होगी। जितनी प्रतिशत सापेक्षिक आर्द्रता होगी उतनी ही वर्षा की संभावना। आप हमेशा जब भी अपने मोबाइल में देखते हो तो लिखा हुआ आता है बारिश का सिंबल बन करके कि पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट या नब्बे परसेंट जो भी है, तो जो आपको दिखाई देती है वो सापेक्षिक आर्द्रता ही दिखाई देती है। तो सिंध क्षेत्र से जो हवाएँ आती हैं वो हमारी मानसूनी हवाओं की सापेक्षिक आर्द्रता को कम कर देती हैं, और सापेक्षिक आर्द्रता कम हो जाएगी तो वर्षा की जो मात्रा है वो स्वतः ही कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि संघनन की जो दर है वो न्यून हो जाएगी, जिसके कारण ये हमारा पूरा रीजन बारिश के अभाव में बिल्कुल सूखा सा रह जाता है। तो ये कुछ कारण थे जो हम देख रहे हैं। आगे चर्चा करते हैं भारत के अन्य महत्वपूर्ण हिस्सों की। मैं यहाँ पर पूर्वांचल भारत का नक्शा हम बनाएंगे। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। मैं इसको थोड़ा सा और ठीक कर देता हूँ। हम्म। ये हमारा पूर्वांचल वाला हिस्सा है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर वाला रीजन जो है। यहाँ पर हम पहले भी देख चुके हैं तीन पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी और जयंतिया हिल्स। ये पूरा रीजन पड़ता है मेघालय स्टेट में। तो ये जो तीनों पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी और जयंतिया हिल्स, ये क्या है, कीपनुमा शेप में इस तरीके से।
हम बात कर रहे हैं इस पूरे रीजन की, यहाँ पर ये तीनों पहाड़ियों की स्थिति है। यहाँ गारो खासी जयंतिया हिल्स, बंगाल की खाड़ी से आने वाला जो मानसूनी शाखा है वो सीधी इनमें फंस जाती है। इनकी आकृति कीपनुमा है इस तरीके से। कीपनुमा आकृति होने के कारण क्या है, मानसूनी हवाएँ इसमें आती हैं और ट्रैप हो जाती हैं। ट्रैप होने से मतलब फंस जाती हैं और यहाँ पर घनघोर वर्षा करती हैं। कुछ गांव हैं मौसिनराम, चेरापूंजी, वो इन्हीं की तलहटियों में है बिल्कुल। इनकी तलहटियों में होने के कारण क्या है, यहाँ पे बहुत अधिक वर्षा होती है, एक साथ वर्षा होती है और सालाना 1200 सेंटीमीटर के आसपास इनमें वर्षा होती है। तो ये विश्व में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा वाले स्थानों में शामिल हो जाते हैं। कारण क्या है कि इनकी जो स्थिति है वो कीपाकार शेप में होने के कारण मानसूनी हवाएं इस पूरे क्षेत्र में फंस जाती हैं, जिससे यहाँ घनघोर बारिश होती है। अगर हम बात करें दोनों शाखाओं की स्थिति की, तो अरब सागर की जो शाखा है वो बंगाल की खाड़ी की जो शाखा है इससे कहीं अधिक बलवती होती है। लेकिन भारत में वर्षा के प्रारूप को अगर हम देखें तो अरब के, अरब सागर की जो शाखा है वो पूरे भारत में वर्षा करने के लिए जो महत्वपूर्ण है वो बंगाल की खाड़ी की शाखा ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। भारत में आने वाली आर्द्रता की स्थिति को हम देखें तो जितनी आर्द्रता आती है उसका 65% हमको अरब सागर की शाखा से मिलता है, जबकि 35% हमको बंगाल की खाड़ी की शाखा से मिलता है। बंगाल की खाड़ी की स्थिति, बंग, जो बंगाल की खाड़ी वाली शाखा है वो पश्चिम बंगाल से प्रवेश करती है और पश्चिम बंगाल से प्रवेश करते हुए ये जो शाखा है हरियाणा, पंजाब, यहाँ पे ये बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब तक ये शाखा जाती है मूलतः। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं विंध्याचल और सतपुड़ा की श्रेणियां हैं, यहाँ से अरब सागर की शाखा इनमें प्रवेश करती है और इनके सहारे सहारे वर्षा करती हुई निकल जाती है। तो कहीं ना कहीं पश्चिमी घाट इनके मार्ग में अवरोध कर देते हैं, जिनके कारण अरब सागर की शाखाएं, ये जो प्रायद्वीपीय पठार वाला रीजन है हमारा, उस पर प्रभावी नहीं होती, उस पर बंगाल की खाड़ी की शाखाएं जाकर के वर्षा करती हैं। और अगर ये करती भी अरब सागर की शाखा, अरब सागर की शाखाएं, तो उतना बलवती रूप से इस पर अपना प्रभाव परिलक्षित नहीं कर पाती। ये था हमारे भारत में वर्षा का प्रारूप। हालांकि औसत वार्षिक वर्षा और मूल जो स्थान है उनकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। Thank you, thank you very much.